Hello everyone, welcome again to DAKSH Electrical Engineering Academy. So today we discuss two transistor model of SCR. Okay, जो हमारा SCR होता है सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर। ओके, इसके बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर। ये जो होता है ये क्या होता है हमारा फोर लेयर डिवाइस होता है, P N P N. Okay, और क्या होता है हमारा three terminal, anode cathode gate, तीन junction J one J two J three. Okay, तो ये क्या है हमारा फोर लेयर डिवाइस होता है, मतलब ये क्या है दो ट्रांजिस्टर से मिलके बना होता है। कौन कौन से, एक होता है पी एन पी और एक होता है हमारा N P N, P N P और एन पी एन। तो ये जो हमारा एस सी आर है वो टू ट्रांजिस्टर से मिलके बना होता है, इसलिए हमें इसमें पढ़ना होता है two transistor model of S C R कि किस तरीके से हम Gate करंट को बढ़ा के एनोड करंट को बढ़ा देते हैं। हमने आपको पहले ही भी बताया है कि अगर एस सी आर हमारा फॉरवर्ड बाइस भी है तो भी हमारा S C R turn on नहीं होता जब तक हम उसको Gate सप्लाई नहीं देते हैं। हम उसको Gate सप्लाई देते हैं तो Gate करंट के कारण एनोड करंट भी हमारा इतना बढ़ जाता है कि जो हमारा junction J two reverse bias होता है वो उसको क्या कर देता है, ब्रेक कर देता है, और फिर तीनों जंक्शन फॉरवर्ड बाइस हो जाते हैं और एक हमारा ह्यूज अमाउंट ऑफ करंट क्या होता है, फ्लो होने लगता है और डिवाइस क्या हो जाती है, टर्न ऑन हो जाती है। ओके, तो यहाँ पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं two, two transistor model of SCR. Okay, one minute check कर लेती हूँ दिख रहा कि नहीं। Okay, two transistor model of SCR. तो ये जो हमारा ट्रांजिस्टर एस सी आर होता है वो क्या है, फोर लेयर डिवाइस है, P N P N, this is anode cathode and gate. Okay, ऐसे ही होता है, आपने देखा है। तो क्या है ये दो ट्रांजिस्टर को तोड़ के बनाया हुआ है, एक क्या हो गया पी एन पी। ओके, पहला ट्रांजिस्टर ये हो गया पी एन पी और दूसरा क्या है एन पी एन। ओके, ये जो पी प्लस और एन प्लस लिखा है, प्लस का मतलब क्या है हमारा यहाँ पे कि हाईली डोप्ड है। ये वाला जो रीजन होते हैं वो कैसे होते हैं हमारे, हाईली डोप्ड होते हैं। ओके, ये कुछ हमारी ये वाली जो है ये हाईली डोप्ड है, इसलिए इनका एरिया थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। ओके, ये क्या है हमारे हाईली डोप्ड हैं।
ये हो गया हमारा ट्रांजिस्टर वन और ये हो गया हमारा ट्रांजिस्टर टू, ठीक है। तो ये क्या है, टू transister मॉडल, दो ट्रांजिस्टर्स को हमारा जोड़ के बनाया गया है। ये हो गया एनोड, ये एनोड कनेक्ट है पी से, और यहाँ पे हो गया हमारा क्या, कैथोड। ये ट्रांजिस्टर हम अलग से लिख देंगे, ये हो गया हमारा कैथोड, ये है हमारा ट्रांजिस्टर टू, ओके। और हमारा क्या है, एक ट्रांजिस्टर में हमारे क्या टर्मिनल होते हैं, इमीटर, बेस, कलेक्टर। तो ये वाला टर्मिनल कौन सा हुआ, इमीटर, ये है बेस और ये है collector. Okay, emitter base collector. इसका एनपीएन, इसका इमीटर ये है, ये है बेस और ये है कलेक्टर। ओके, मतलब फर्स्ट ट्रांजिस्टर के बेस से हम क्या करते हैं, कलेक्टर को, सेकंड ट्रांजिस्टर के कलेक्टर को जोड़ते हैं। ये हो गया E one B one C one, ये हो गया C two B two E two. मतलब बी वन से हमें किसको कनेक्ट करना है, सी टू को, और सी वन से कनेक्ट करना है बी टू को, ठीक है। फर्स्ट ट्रांजिस्टर के बेस से क्या होगा, सेकंड ट्रांजिस्टर का कलेक्टर कनेक्ट, और फर्स्ट ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से क्या होगा, सेकंड ट्रांजिस्टर का बेस कनेक्ट। ओके, ये हमारा कुछ इस तरीके से है। अब हम इसका एक्चुअल मॉडल बनाते हैं। ये तो हमने इसको सिंबल टाइप से देख लिया कि पीएनपी और एनपीएन, मतलब जो हमारा टोटल scr है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है, दो ट्रांजिस्टर से मिलकर बना होता है, एक पीएनपी और एक हमारा एनपीएन। ओके, अब अगर हम बनाएं तो पहला क्या है हमारा पीएनपी, पीएनपी। ओके, तो हम कैसे बनाते हैं ट्रांजिस्टर का सिंबल, ऐसे ही होता है कुछ, ये यहाँ से बेस किया। ओके, ये कौन सा, पी एन पी, ठीक है, ये हमारा क्या है, पी एन पी। तो करंट हमेशा कैसे जाता है, पी से एन की तरफ, तो ये एरो कैसा होगा, ऐसा। ओके, फिर हमारा एक और ट्रांजिस्टर यहाँ पे हम लेंगे, ये कैसा है, एन पी एन, ये एन, ये पी और ये एन, तो पी से एन की तरफ एरो होगा, तो ये कुछ हमारा ऐसे होगा। तो हमने क्या अभी बताया था कि इसका बेस इसके कलेक्टर से कनेक्ट होता है, तो इसका बेस इसके कलेक्टर से कनेक्ट हो गया और इसका कलेक्टर जो है वो इसके बेस से कनेक्ट होगा, ठीक है। तो ये कुछ हमारा इस तरीके से होगा। यहाँ पे हम क्या देते हैं, Gate, ये हो गया Gate करंट आईजी, ठीक है, ये है कैथोड और ये है एनोड। ओके, यहाँ से आएगा एनोड करंट आई ए, यही क्या है, इमीटर ओके, ये है ई वन, इस पहले वाले का एमीटर ये था और ये है ई टू, सेकंड वाले का एमीटर ये था। यहाँ से आ रहा है हमारा आई के, ये हो गया हमारा आई, ये है ट्रांजिस्टर टू और ये है ट्रांजिस्टर वन, ठीक है। ये वाला करंट क्या हो गया आई बी टू, ये वाला करंट हो गया हमारा आई सी टू, ये करंट है आई बी वन, ये बेस से निकल रहा है, ओके, और ये करंट है आई सी वन, ये हो गया हमारा आई ई वन, ठीक है। ये वाला करंट क्या होगा आई ई वन और ये करंट हो गया आई ई टू, ओके। तो अभी आप देख रहे हैं क्या है हमारा आई बी वन और आई सी टू क्या है हमारे बराबर, ठीक है। आई बी वन और आई सी टू क्या है बराबर, I B one equal to क्या लिख सकते हैं आई सी टू, ठीक है। I G plus I C one equal to क्या है आई बी टू। इस पॉइंट, ये वाले पॉइंट पे अगर हम के सी एल लगाते हैं तो के सी एल क्या बोलता है किरचॉफ करंट लॉ कि किसी भी पॉइंट पे जितना करंट इनकमिंग है उतना ही करंट क्या होगा आउटगोइंग। तो इनकमिंग करंट कौन सा है आई सी वन और आई जी, आउटगोइंग करंट क्या है आई बी टू। तो यहाँ से क्या इक्वेशन बनेगी I G plus I C one बराबर क्या होगा आई बी टू, ओके। अगर सपोज आई जी जीरो है, ठीक है, अगर हम बोलें कि हम Gate करंट नहीं दे रहे हैं, आई जी जीरो है तो आई सी वन बराबर क्या हो जाएगा I B two, okay. I C equal to क्या होता है बीटा आई बी, ये हम जानते हैं, ये ऑलरेडी फॉर्मूला हमने इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ा है कि आई सी बराबर क्या होता है बीटा आई बी। तो आई सी वन बराबर क्या होगा बीटा आई बी वन और आई सी टू बराबर क्या होगा बीटा आई बी टू, ओके। तो अगर हम आई जी को बढ़ाते हैं, ठीक है, अगर हम Gate करंट आई जी, अगर आई जी जीरो है तो आई सी वन बराबर आई बी टू होगा, ठीक है। लेकिन हम बोलते हैं कि हम Gate करंट, हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि हम कैसे Gate करंट को बढ़ाएंगे तो हमारा एनोड करंट जो है आई ए वो भी क्या होगा बढ़ेगा, हम ये देख रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम आई जी को बढ़ाते हैं, ठीक है, अगर हमने आई जी को बढ़ाया तो ये इन दोनों का सम है, तो आई बी टू भी क्या होगा बढ़ेगा, ठीक है, क्योंकि आई बी टू बराबर क्या है I G one I C one plus I G. अगर आई जी जीरो है, suppose I C one two है, टू मिली एम्पियर है, तो ये टू ही रहेगा। अगर ये वन मिली एम्पियर है तो टू प्लस वन क्या हो जाएगा थ्री। तो अगर आई जी को बढ़ाएंगे तो आई बी टू भी क्या होगा बढ़ेगा, ठीक है। यहाँ से देखेंगे हम, अगर आई बी टू बढ़ेगा तो आई सी टू भी क्या होगा बढ़ेगा, अगर आई सी टू बढ़ेगा तो आई बी वन भी क्या होगा बढ़ेगा, ठीक है। अगर आई बी वन बढ़ेगा तो फिर आई सी वन भी बढ़ेगा, ठीक है। फिर से आई सी वन बढ़ेगा तो आई बी टू और बढ़ेगा, फिर आई बी टू और बढ़ेगा तो आई सी टू भी और बढ़ेगा, फिर आई सी टू और बढ़ेगा तो आई बी वन बढ़ेगा, फिर से आई बी वन बढ़ेगा आई सी वन। तो इसी तरीके से हमारी क्या होगी साइकिल चलती रहेगी, रिपीट होती रहेगी, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको हमने क्या बोला, एक बार और बताते हैं। अगर आई जी बढ़ेगा, ठीक है, यहाँ हम लिखते हैं अगर आई जी बढ़ेगा, ठीक है, आई जी बढ़ने से क्या होगा, आई बी टू बढ़ेगा, ठीक है, आई बी टू बढ़ने से क्या होगा, आई सी टू बढ़ेगा, ठीक है, उसके बाद आई सी टू बढ़ने से क्या होगा, आई बी वन बढ़ेगा, आई बी वन बढ़ने से क्या होगा, आई सी वन बढ़ेगा, फिर आई सी वन बढ़ने से क्या होगा, फिर से आई बी टू बढ़ेगा, मतलब ये फिर यहाँ पहुंच गया, फिर ये, तो इस तरीके से हमारी प्रोसेस चलती रहेगी, मतलब करंट हमारा इंक्रीज होता रहेगा और एक स्टेज ऐसा आएगा कि करंट इतना इंक्रीज हो जाएगा कि हमारा डायोड क्या हो जाएगा, टर्न ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या बोलते हैं कि ये हमारी पॉजिटिव फीडबैक साइकिल चलती रहेगी। कब तक, when anode current reaches above a certain value, तो हम क्या करते हैं, फिर हम जब तक हमारा एनोड करंट इतना ना बढ़ जाए कि वो डा-, उसको क्या कर दे, टर्न ऑन कर दे। एक बार जब हमारी डिवाइस टर्न ऑन हो जाती है उसके बाद हम क्या है, जो हमारा Gate पल्स है उसको क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, और ये हमारा कंटिन्यू फीडबैक चलता रहता है। ओके, क्या लिखेंगे हम, when anode current reaches above a certain value, when anode current reaches above a certain, when anode current reaches above a certain value, we can remove gate current, we can remove gate current and this feedback, and this feedback will remain continue, ठीक है, and this feedback cycle will continue. Okay, तो अगर हम एनोड करंट एक सर्टेन वैल्यू तक पहुंच जाए और फिर अगर हम Gate करंट हटा भी दें तो भी ये फीडबैक साइकिल चलती रहेगी और करंट इंक्रीज होता रहेगा और हमारा जो है वो क्या हो जाएगा, thyristor ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब हमने दो ट्रांजिस्टर पढ़े हैं, एक ट्रांजिस्टर वन और एक ट्रांजिस्टर टू। इसके लिए हम कुछ इक्वेशन लिख लेते हैं। For transister one, for T one, ठीक है, ट्रांजिस्टर वन के लिए क्या होता है, यहां से हम क्या लेते हैं, आई ए बराबर क्या होता है, I B one plus I C one. ये ट्रांजिस्टर वन के लिए अगर हम देखेंगे तो ये इनपुट करंट है, ये इनकमिंग करंट है और ये दोनों क्या है, आउटगोइंग करंट। तो केसीएल क्या बोलता है, incoming current equal to outgoing current, ठीक है। हम्म, Okay, for transistor T one, इसके लिए आई ए इक्वल टू क्या होगा, I B one plus I C one. Okay, I A equal to I B one plus I C one, क्योंकि ये इनकमिंग करंट है और ये दोनों क्या है, आउटगोइंग करंट। अब आई बी वन किसके बराबर है, आई सी टू के। देखो I B one equal to क्या है, आई सी टू, दोनों सेम है, तो हम क्या लिख सकते हैं, I A equal to I B one की जगह आई सी टू, मतलब I C one plus I C two. Okay, अब आई सी इक्वल टू क्या होता है हमारा, I C equal to alpha I E plus I C B O. Okay, ये इक्वेशन होती है, ये हमने इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ी होगी। अल्फा हमारा गेन होता है, आई सी बी ओ जो होता है हमारा वो क्या है, common base, uh, saturation current gain है, हम, मतलब ये अल्फा क्या है, गेन है, और ये हमारा कॉमन बेस का जंक्शन का हमारा करंट है। ओके, तो आपको इतना डिटेल में ये चीज़ नहीं पढ़नी है, बस आपको ये फॉर्मूला याद रखना है कि I C equal to alpha I plus I C B O होता है। ओके, क्या है यहाँ पे हम लिख लेते हैं alpha I E, alpha I E, ये क्या है हमारा अल्फा आई, ये है component of collector current due to charge coming from emitter. Component of collector current, component of collector current due to charge coming from emitter. ठीक है, अल्फा आई क्या है, कलेक्टर करंट का वह है, आई सी इक्वल टू क्या है, alpha I plus I C B O. Overall ये दोनों क्या है, इनका सम कलेक्टर करंट है। तो आई सी मतलब हमने पढ़ा है ना पी एन जंक्शन पढ़ा है, ये हमने पढ़े हैं पी एन पी, इसमें हम क्या पढ़ते हैं, इमीटर बेस कलेक्टर। ठीक है, ये वाला जो है हमारा वो क्या होता है हमारा हाईली डोप्ड, यहाँ से कुछ हमारा इसमें मिल जाते हैं और बाकी हमारे यहाँ आते हैं। तो इमीटर करंट का जो कंपोनेंट कलेक्टर करंट में आता है उसको हम क्या बोलते हैं, अल्फा आई बोलते हैं। ओके, अल्फा आई क्या है, component of collector current due to charge coming from emitter. जो चार्ज इमीटर से आए हैं स्वीप होके खींच के, उनको हम क्या बोलते हैं, अल्फा आई बोलते हैं। अल्फा क्या है, common base current gain. Okay, alpha क्या है, common base current gain. Okay, और आईसीबीओ क्या है, reverse saturation current of collector base junction. ICBO reverse saturation Reverse saturation current of collector base junction, current of collector base junction. Okay, ये क्या है? सी बी मतलब कलेक्टर बेस जंक्शन। तो आई सी बी क्या है? Reverse saturation current of collector base junction. Okay, तो हमने अभी यहाँ पे क्या देख लिया था? आई ए इक्वल टू क्या है? I C one plus I C two. तो आई सी इक्वल टू क्या होता है? Alpha I plus I C B O. Okay, तो ये क्या है? वन है, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा? वन वन। ओके, मतलब alpha one I one plus I C B O one plus alpha two I E two plus I C B O two. ये क्या हो गया हमारा? आई ए। ओके, अब क्या लिख सकते हैं? I A equal to alpha one I E one plus alpha two I E two plus I C B O one plus I C B O two. Okay, अब आई ए इक्वल टू क्या है? आई ई वन और I E two equal to क्या है? आई सी। ओके, या आई के। ओके, तो यहाँ से I E one equal to I A और I E two equal to I K, cathode current. तो आई ई वन की जगह हम क्या रख देते हैं? आई ए, और आई टू की जगह क्या रख देते हैं? I K plus I C B O one plus I C B O two, I A equal to. Okay, अगर यहाँ से हम ओवरऑल देखें इन तीनों में, ठीक है, ये पूरा एक मान के, तो आई ए इनकमिंग करंट है और प्लस आई जी, और ये हमारा क्या है? आई के। ठीक है, मतलब ये दोनों क्या है? इनकमिंग करंट और ये क्या है? आउटगोइंग करंट। तो अगर ये ओवरऑल में केसीएल लगाया जाए तो क्या होगा? I A plus I G equal to क्या होगा? आई के। ठीक है, तो यहाँ पे हम आई के की जगह, अब हम इसको मिटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, हमने सारे करंट्स निकाल लिए हैं। ओके, तो हम यहाँ पे लिखते हैं आई ए इक्वल टू क्या है? Alpha one I A plus alpha two I K plus I C B O one plus I C B O two. Okay, और आई के इक्वल टू क्या है? आई ए प्लस आई जी। तो यहाँ पे हम रख देंगे आई के की जगह I A plus I G. Okay, plus I C B O one plus I C B O two, I A equal to. Okay, तो आई ए इस, इन ये आई ए वाले टर्म्स इस साइड ले जाते हैं, minus alpha one I A minus alpha two I A equal to alpha two I G plus I C B O one plus I C B O two. Okay, यहाँ से अगर हम आई ए कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, one minus alpha one minus alpha two is equal to I two alpha I G plus I C B O one plus I C B O two. तो आई ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, alpha two by one minus alpha one minus alpha two into I G plus I C B O one plus I C B O two divide by one minus alpha one minus alpha two. Okay, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि आई ए जो है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, आई ए किस पे डिपेंड कर रहा है, आई जी पे। तो अगर हम आई जी बढ़ाते हैं तो आई ए भी हमारा क्या होगा, बढ़ेगा। ठीक है, मतलब अगर हम Gate करंट बढ़ा रहे हैं तो हमारा एनोड करंट भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो हम क्या लिख सकते हैं, with the help of gate current anode current increase. Okay, क्या हम लिख सकते हैं इसके कंक्लूजन से, with the help of gate current anode current will increase, anode current will increase. मतलब अगर हम Gate करंट बढ़ाएंगे तो एनोड करंट हमारा क्या होगा, इंक्रीज होगा। और एक टाइम ऐसा आएगा जब हम वी ए के पे मतलब ब्रेक ओवर वोल्टेज पे पहुंच जाएंगे और हमारा जो scr है वो क्या हो जाएगा, टर्न ऑन हो जाएगा। ओके, तो ये था हमारा क्या, two transistor model of scr. हमने इसमें देखा कि जो ओवरऑल scr है वो क्या है, दो transister से मिला है, पी एन पी और एन पी एन। हमने उनका अंदर का कंस्ट्रक्शन खोल के देखा कि बेस कलेक्टर से जुड़ा होता है, इमीटर जो है उसके बेस से जुड़ा होता है। इस तरीके से हमने ओवरऑल देखा। तो ये हमारी एक इक्वेशन आई जिससे यह दर्शाता है कि अगर हम Gate करंट इंक्रीज करेंगे तो एनोड करंट हमारा क्या होता है, इंक्रीज होता है, और इतना ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा कि हमारा ब्रेक ओवर वोल्टेज तक पहुंच जाएगा और जो जंक्शन जे टू हमारा रिवर्स बायस था वह क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा और फिर हमारा scr क्या हो जाएगा, टर्न ऑन होगा और हमारा करंट क्या होगा, फ्लो होने लगेगा। ओके, तो आज की क्लास के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.